Hello everyone, welcome to Feedback Academy. I am PV Sharma and अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, आप एक दो questions देख सकते हैं and अगर आपको अच्छा लगे हमारी वीडियो, आप subscribe करके bell icon दबा सकते हैं, क्योंकि हम वीडियो रोज डालते हैं current affairs and static GKS related, so video का notification आपके पास अपने आप आजाएगा and अगर आपको अच्छी नहीं लगे वीडियो तो आप डिसलाइक करके वीडियो से बाहर जा सकते हैं, as a student आपका time बहुत important है, जो content आपको पसंद आए, आप उस पे कम से कम time लगाए, so, चलिए फिर question 1 से हम लोग start करते हैं आज के current affairs, that is 21st of June 2020 के, so, which country will be the UNSC president for August 2021, United Nations Security Council के लिए, जो president है August 2021 के लिए, वो कौन सी country बनेगी, वो बनेगी India, अभी आपको पता होगा कि India, Norway, Ireland, Kenya and Mexico, इसी को, ये सारे के सारे non-permanent members के तरह elect हुए है, 5 permanent members होते हैं, और 10 non-permanent members होते हैं, so, rotation basis पे, जो non-permanent members होते हैं, वो बार-बार elect होते रहते हैं, so, ये 5 countries अभी newly elect हुई हैं 2021 के लिए, जिनका term स्टार्ट होगा, 1st of January 2021 के लिए, 2 साल का term होता है, जितने भी countries होते हैं, वो एक-एक महीने अपनी presidency रखती हैं, so, India का turn आया है August 2021 में, okay, सही आंसर है India, right, so, India will be the president, अब क्योंकि United Nations की बारे में बात हो रही हैं और India के बारे में बात हो रही है, so, India's permanent representative United Nations कौन है, वो है, TS. तिरुमूर्ति, ये question important है, because ये काफी questions पहले जब सहीद अक्रुबिद्दीन जी थे, तो उन पे भी काफी questions बनते थे हैं, ये recently बने हैं, appoint हुए हैं, so, इन पे भी questions आ सकता है, so, TS. तिरुमूर्ति जी ये हैं, आप अपनी screen पे देख सकते हैं, इनकी photo आप याद करें, क्योंकि आप एक mental picture अपनी दिमाग में store करेंगे, so, जैसे ही आप कहीं पे TS. तिरुमूर्ति किसी option में देखेंगे, so, इस picture अपने आप आपके दिमाग में आगी, आपको question solve करने में आसानी होगी, right, so, question second की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, कौन सी ministry ने अभी एक research and development portal स्टार्ट करा है, सत्यभामा, right, so, वो कौन सी ministry है, वो है ministry of coal, okay, second option है, ministry of coal, अब सत्यभामा का full form क्या है, science and technology, योजना for आत्म निर्भर भारत in mining and advancement, मतलब यह कुछ भी बना रहे हैं, हिंदी, English सब मिला रहे हैं, और फिर हिंदी को English में लिख रहे हैं, मतलब बनाना हैं सत्यभामा, अगर मैं होता, coal इंडिया में कभी इसको अप्रूव नहीं करता है, इस initial को, वगए चलिए कुछ नहीं है, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं अब हैंना, तो हम लोग पढ़ते हैं कि यह क्या है, यह एक पोर्टल बनाया गया है, जिससे कि हम लोग Science and Technology Programs, जितने भी होंगे Ministry of Coal और Ministry of Mines में, वो एक पोर्टल पे होंगे, जिससे कि Research and Development में आसानी होगी, उससे Efficiency बड़ेगी और Effectiveness बड़ेगी, क्योंकि अगर सब कुछ online होगा, सारे Resources online होगे, सारी Studies online होगी, तो reference लेने में असानी होगी, और बाद में R&D करने में भी, जल्दी से जल्दी उसमें time waste नहीं होगा, फिजिकल documents को सर्च करने में, obviously time waste होता है, online documents असानी से सर्च हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग Ministry of Coal के बारे में बात कर रहे हैं, आप ये photo याद रख सकते हैं, ये Ministry of Coal की है, जैसे coal mining जब करते हैं, and जो Minister of Coal है, जिन्होंने ये launch करा है, वो कौन है, वो है प्रलाज जोशी जी, वो कौन सी party को belong करते हैं, आप देख सकते हैं, इस photo से आप याद रखिए, कि वो BJP को belong करते हैं, right, so BJP को belong करते हैं, and ये जो R&D portal है, ये किस-किस ने मिल के बनाया है, ये बनाया है National Informatics Center, इंडिया के जितने भी government organizations हैं, उनके जितने भी portals हैं, जो online से related हैं, जो internet से related हैं, जादा से जादा 98% portals जो हैं, उसमें NIC की भूमिका है, that is National Informatics Center की भूमिका है, right, और जो second division है, वो Cole India की अपनी division है, that is Mines Informatics Division, okay, so इन दो divisions ने मिल के, ये सत्य भामा, जो है R&D portal बनाया है, अब National Informatics Center के बारे में, मैंने आपको बताया था, इनके जो chairman या managing director हैं, इनके बारे में भी बताया था, so आप मुझे उनका नाम comment box में लिखके बताईए, चाहे आप Google करिए, चाहे हमारी पूरानी वीडियोस देखिए, मगर नाम आप जब comment box में लिखेंगे न, so आपका भी interaction होगा, और जब आप कुछ कोई particular नाम के साथ, कोई particular information के साथ सिर्फ सुनते ही नहीं, अपना involvement भी रखते हैं, तो आपको वो चीज अच्छे से याद हो जाती है, मुझे पता है, definitely आप में से किसी को याद नहीं होगा, कि ये NIC के MD कौन है, तो आप Google search करेंगे, फिर आप comment box में लिखेंगे, तो इस procedure से क्या होगा, कि आपको वो अपने आप ही याद हो जाएगा, आपको जबरदस्ती अपने mind को force नहीं करना पड़ेगा, कि ये particular name याद करो, ओके सो comment box में लिखना ना भूले, question number, ये थोड़ा सा mistake होगी, question number 3 है, question number 2 था, question number 3 है, which Indian company reaches 150 billion dollars market valuation mark, company है Reliance Industries, जो की Mukesh Ambani ji की company है, जिनको आप देख सकते हैं अपनी screen पर, right, so option 3 is the right, 1 billion dollars होते हैं, लगभा 11.15 लाग करोड, okay, zero गिंते गिंते रह जाओगे, मगर आपको समझ में नहीं आएगा कि कितने zero है, okay, और इनके अलावा कोई हो भी नहीं सकता, जो इनसान अपने बेटे को employment देने के लिए, पूरे देश को free internet बाट दे, so, उनके अलावा तो इतनी बड़ी figure की company को कोई चलाने वाला हो ही नहीं सकता, okay, so option 3 is the right answer, वो पहली 150 billion dollars की company बनी है, in terms of market evaluation, okay, question number 4 है, इसका लोगो है, appoint कौन हुए है, वो हुए है, उर्जित पतेल, आपको बता दूँ कि उर्जित पतेल हो गए, रगुराम राजन हो गए, शरीकान दास हो गए, ये तीनों हमारे governor रह चुके हैं, और शरीकान दास तो अभी भी presently governor है, RBIK, that is Reserve Bank of India के governor रह चुके हैं वो, अगर आप इस photo में देखें, उर्जित पतेल राइट हैं पर हैं और रगुराम राजन लेफ्ट हैं साइट पर हैं, ओके, ये दोनों governor रह चुके हैं हमारे RBIK, और अभी जीत बैनर जी, ये एक Indian origin के economist हैं, जिनको Nobel Prize मिला है अभी, recently इनको Nobel Prize मिला है, इनकी और इनकी wife, दोनों को Nobel Prize मिला है, इनकी wife का नाम है Esther, ओके, तो यहाँ पर वो बिलकुल fit होता है, जो proverb होता है कि, behind every successful man there is a woman, बट यहाँ पर थोड़ा उल्टा भी है, हम लोग vice versa भी बोल सकते हैं, because इन दोनों को ही Nobel मिला है, इन्होंने जो research करी थी, economics पे, okay, so next question की बात करें, so World Refugee Day हम लोग कब celebrate करते हैं, हम लोग celebrate करते हैं, 20th June को, और इसकी theme क्या है, इसकी theme है, every action counts, basically जितने भी refugees है, हमारा मकसद यह है कि यह बताना कि, उनका contribution भी एक देश की economy में, social infrastructure में बहुत एहम होता है, उनका भी हर एक action count होता है, एक nation को form करने में, refugee के definition क्या है, refugee के definition यह है कि, वो कोई भी इंसान, जो अपनी country से भाग के आया है, या अपनी country छोड़ के आया है, इस डर से कि, वो हाँ पे उसका religion के basis पे, nationality के basis पे, या फिर race के basis पे, उसका discrimination हो सकता है, या फिर execution तक हो सकता है, so basically यह World Refugee Day को represent करता है, यह जो poster हैं, आज से आप देख सकते हैं, कि जो refugees हैं, वो different different countries travel कर रहे हैं, old age वाले भी कर रहे हैं, newly age वाले भी कर रहे हैं, बच्चे भी कर रहे हैं, because उनकी अपनी country में, उनको इज़त नहीं मिलती है, and execution का डर होता है, मतलब मारे जाने का डर होता है, और इसको मनाता कौन है, इसको मनाता है United Nations, अब क्योंकि United Nations के बारे में बात हुई है, तो एक question मैं आने आप से कल भी पूछा था, and आज फिर से पूछ रहा हूँ कि United Nations के Secretary General का नाम क्या है, आप comment box में लिखे बताएए, क्योंकि बहुत important question है, and यह किसने किसी exam में आएगा, because वो recently भी change हुए थे, okay, so आप मुझे उनका नाम बताएए, next question की बात करें, so गाउंगली, सुरफ गाउंगली और सुनील चेतरी, यह brand ambassador बने हैं अभी, कौन से organization के बने हैं, गाउंगली की बात करें अगर हम, वो बने हैं JSW cement plant के, okay, सुरफ गाउंगली जी, अरे, यह तो गलत फोटो आगी, यह है, सुरफ गाउंगली जी, जो आप देख सकते हैं, इस फोटो से आपको दो चीज़े पता चलती है, एक पहले की सुरफ गाउंगली कौन है, एक पहले की सुरफ गाउंगली कौन है, और दूसरे की वो board of control of India के, यह जो पीछे हैं, यह सुरफ गाउंगली, यह JSW Cement का poster है, जो उन्होंने release करा था, इन्होंने एक leaders choice का marketing campaign भी launch करा है, तो इस question को दो तरीके से पूछा जा सकता है, एक तो यह पूछ सकते हैं कि गाउंगली और चेतरी brand master कौनसी organization की है, एंड यह भी पूछ सकते हैं कि leaders choice marketing campaign जो है, वो कौनसी organization ने launch करा है, राइट, वो किस ने करा है, वो करा है JSW Cement ने, राइट, तो next question की बात करें, वो इस अपॉइंटेड अस नेक्स इंडिया's envoy to Zimbabwe, अब इंडिया's envoy, इसका मतलब ambassador ही होता है, कि Zimbabwe में इंडिया का नया ambassador कौन बना है, वो बने हैं आपके विने खंदूजा जी, राइट, विने खंदूजा जी बने है, एंड जिंबावे की बात करें, तो Zimbabwe world map में यहाँ पे आता है, आप देख सकते हैं, और अगर थोड़ा और प्रिसाइज जाएं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह जिंबावे है, यहाँ पे South Africa है, यहाँ पे Botswana है, Mozambique है, जांबिया है, तंजानिया है, तो यह नीचे की तरफ जो country है, वो है Zimbabwe, यहाँ पे भी आप यह फिजिकल मैप में, और पॉलिटिकल मैप में देख सकते हैं, किसी भी location की बारे में, जब आप study करते हैं, जब कोई question में, किसी particular location की बारे में, हमको बताया जाता है, तो इट इस ऑल्वेस बेटर की, आप उसको map से याद करें, क्योंकि map से याद करने में क्या होता है, कि वो अच्छी तरह से याद रहता है, एक तो आपको यह पता होना चाहिए, कि world में कहा है, और आपको यह पता होना चाहिए, कि अच्छा continent में अगर वो कहां पे है, उसके आसपस की countries कौन सी है, क्योंकि दो तिन भार यह repeat होगा, तो आपको उसके आसपस की countries भी पता चल जाएंगी, ओके, सो जिंबावे की capital क्या है, जिंबावे की capital है, हरारे, वहां के president कौन है, वहां के president है, इमर्सन मनन गागवा, ओके, वहां की currency कौन सी है, वह currency यूज़ करते हैं, United States dollar ही यूज़ करते हैं वो लोग, next question की बात करें, तो हम लोग autistic pride day कब observe करते हैं, autistic pride day हम लोग observe करते हैं, 18th of June को, जैसे कि आप photo में भी देख सकते हैं, so basically यह observe, यह हम लोग day observe करते हैं, to give rights to persons, जो autism बिमारी से जूज़ते हैं, जिनको autism बिमारी होती है, autism बिमारी क्या होती है, वो ऐसी बिमारी होती है, जो हमारे development को थोड़ा सा hamper करती है, हमारे social skills, जो लोग बहुत सारे अगर जैसे बहुत बड़ा group है, जो लोग उनके बीच में जा नहीं सकते हैं, बिल्कुल घबरा जाते हैं, social anxiety हो जाती है जिनको, उनके पसीने आने लग जाते हैं, बहुत ही हाथ पेर फूल जाते हैं, वो के repetitive behaviors होता है, बार-बार एक ही चीज़ करते रहते हैं, वो बोल नहीं पाते ठीक से, non-verbal communication नहीं कर पाते, जो यह सब जिनको भी बिमारी होते हैं, वो autism बिमारी से जूचते हैं, राइट, देखो दो questions हैं जो इसमें आ सकता है, पहला question तो यह है autistic pride day, autistic pride day तो हम लोग 18th June को मनाते हैं, and second question आता है, कि world autism day, world autism day अलग होता है, right, world autism day होते दोनों, autism से ही related है, मगर दो different days है, अगर world autism awareness day आप से पूचा जाए, तो वो मनाया जाता है, April 2nd को, right, and अगर आप से autistic pride day पूचा जाए, तो वो मनाया जाएगा 18th June को, so आप इन दोनों के बीच में, difference होना आपको पता होना चाहिए, कि इन दोनों के बीच में, dates का क्या difference है, okay, because confusion हो जाती है, अक्सर students गलत माग कर देते हैं, second last question की बात करें, so इंडिया की rank क्या है, global energy consumption growth 2019 में, जो कि अभी BP, BP भारत petroleum नहीं है, यह है British petroleum, British petroleum के बारे में, हमने अभी कल ही discuss करा था, कि British petroleum ने, अपना जो commercial division है, वो पूने city में खोला है, right, so BP ने एक statistical review करा है, so उसमें इंडिया की rank क्या है, उसमें इंडिया की rank है 2, और यह growth की rank है, मतलब की rate, कितने rate से बढ़ रहा है, okay, so global energy consumption में, इंडिया की rank second है, सबसे तेजी से, मतलब पिछले साल के comparison में, सबसे तेजी से बढ़ा है consumption China का, फिर बढ़ा है इंडिया का, और फिर बढ़ा है Indonesia का, यह total consumption नहीं है, यह rate of consumption है, मतलब कितनी तेजी से वो बढ़ा है, ठीक है, इसलिए Indonesia third पर आ चुकी है, अगर हम लोग बात करें कि सबसे ज़्यादा किसका गिरा है तो सबसे ज़्यादा गिरा है US का और फिर है Germany का उन्होंने अपनी consumption का जो great है वो सबसे कम करा है राधर वो decline हुआ है लास्ट कोशन की बात करें सो कौनसे स्टेट ने celebrate करा है अभी 19th great june uprising day वो celebrate करा है मनिपूर की सरकार ने आप देख सकते हैं मनिपूर क्योंकि यह भी एक location है तो हम लोग इसको maps के थू ही याद करेंगे आप देख सकते हैं नौर्थीस्ट में जितने भी हमारी states है उसमें बहुत confusion होता है वह basically यह तीन states में confusion होता है कि कौनसी स्टेट कहां पर है तो मनिपूर जो है वो बीच में है उसके ओपर नागल एंड है और नीचे है मिजुरम त्रिपूरा की पता है आपको त्रिपूरा इसका उनिसवा इस अनिवर्सरी है मतलब 19 जैसे आप 19 साल के हो जाते हो ना यह है 19 और नाम क्या है Great June Uprising Day और मनाते का हमें 18 जून को आप लोगों को कैसी लगी वीडियो हमें comment box में लिखके बताइए प्लस हम लोग government recruitment भी बताते हैं जो जो नईने recruitment आये हैं like विहार technical service commission में अभी food safety officer की vacancy निकली है जिसमें BSC जिस लोह ने करा है वो apply कर सकते है 91 post है प्लस ISM धनबाद में junior research fellow जो की post graduates है MSC, MTAG या ME वो apply कर सकते हैं ISM धनबाद में प्लस राजिस्थान home guard, home guard में 8th pass की होती है qualification वहापे 2500 vacancies निकली है अगर आप eligible नहीं है आपको लग रहा है यह vacancy बहुत छोटी है तो आपके आसपास कोई ना कोई essay होंगे worker होंगे या फिर laborers होंगे या फिर ऐसे कोई इनसान या बच्चा होगा जिसको यह vacancy उसके काम आ सकती है तो आप उन्हें बताइए उनकी मदद करिए कि वो लोग कैसे apply कर सकते हैं जो छोटी छोटी vacancies होती है अगर आपके लिए useful नहीं है तो आप उसको pass करिए information because जो एर्थ पास होगा definitely वो internet access नहीं कर पा रहा होगा और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग उनको बताएं अगर आसपस हमारे ऐसे कोई इंसान available है या बच्चा available है तो ओके सो आप हमें facebook और instagram पर join कर सकते हैं कोई भी तरह की किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो किसी पित्रा की guidance चाहिए हो पढ़ाई से related या फिर other than studies सो हमारा handle है feedback academy official प्लस same handle से हम लोग एक telegram group भी operate करते हैं जिसमें हमारी सारी वीडियो की PDFs available है हर PDF जो करेंट अफेस की हम लोग daily डालते हैं वह available है प्लस जितने भी recruitments डाल रहे हैं इनकी भी PDF available है जितनी भी recruitments हमने आपको बताए हैं इनका official link description box में है तो आप directly description box में जाके link क्लिक करके आप directly उनकी website पर जाएंगे जहां पर recruitment दे रखा होगा किसी भी और site पर जाने की आपको ज़रुवत नहीं है सो चलिए फिर आज के लिए इतना ही है हमारी शाम को एक revision वीडियो आएगी पांच बजे जिसमें हम लोग test लेंगे basically एक free test series टाइप है इसमें आप check कर सकते हैं कि आपने कितना याद करा है okay so thank you very much and we'll see you tomorrow stay safe and stay at home